लिए उन्यासो टेख करना सब कुछ टेक्र करना बीना दाथा दादी के बिना नाणानी के मिलक बिना किसी ब analyzing करना पाता देहां हीद आधिक है के मुझे भी ओभी लगने लगा था कि नहीं मुझे एक बेबी और चाहिए जांए क्या होता है हमेशाम मम्ही पापा क्यों करें हां साससुर कभी तो कुछ फर्ज बनता है है एलो गुड इवनिंग पनाश ब्लोगर में आपका बहुत बहुत स्वागत थे अदेखिए शाम शाम को ना बहुत की प्यारी सी रिम्जिम रिमजिम बारिश ओगे थी एक तो बहुत तेज नहीं थे रिम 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 रि दिया बाती वगरा हो गया है मेरा अब मैं सब्च रहे थी तब कि खौलाई की ही तो मैं चौलाई की थह थोड़ी तो नहीं है अब में बनेश सब रहे थाम एक क्यों किसी ओर नहीं लग रहे थी क्यों ह। अजीब सी दब्यात लग रही थी तो बहुत शुष्टी हो रही थी, शायद आज बहुत जल्दी उड़ी थी, छे बज़ी से उड़ी थी मैं, और रात को भी ना बहुत लेट हो जाता है, क्योंकि वीर के पापा लेट आते है ना, तो थोड़ा सा लेट ही हो जाता है, उनका स भी दिन बार शुष्टी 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 लग रहा है तो अभी तो दिन में फिर थोड़ा सा रेस्ट किया मैंने नीन थो नहीं आई क्योगी शायद 12 बजे करीब ऐसे नेट कही थी मैं तो उसमें थोड़ा से नैप ले ली थी मैंने तो नीन तो नहीं जिले सकथ नजा रही हूं आज कि जब जो मेरी प्रेगनेंसी है यह वाली सेकन्ड प्रेगनेंसी है वीर को आप लोगको पता है कि मेframes नियर का है तो अचानक से यह वाली प्रेगनेंसी हो गयी मुझे मतलब unplant pregnancy है यह मेरी तो उसका reaction गया था मेरा reaction क्या था और वीर के पापा का reaction क्या था तो वो मैं आज आप लोग के साथ शेयर करूँगी तो बनी रहीं हैगा ब्लॉग में देखते रहीं आगे तो अभी फिलाल तो मैं भाजी तोड़ लेती हूं फिर आपके साथ में शेर करती हूं तो देखिए गाइस फिर यहां पर मैंने फटाफट से भाजी साफ कर ली थी अभी डॉक्टर ने बोले ना ग्रीन वैजिटेबल्स खाना तो वीर के पापा हमेशा ग्रीन सकते पाप से तो यह मैं कर रहे हूं हा तो गैस मैं आप ससब आने वाली थी इसी कि यहे जो मेरी प्रेग्नेंसी थी अचानक से बात है आर vest 19 2015 gek ही मुझी ने तो मूझ नम्या टैंड को हम लोग को सब को इस पहता है कि आप्नेंसी पता कैसे चलता तो मेरे periods मिस हो गए थे 10 को आने वाले थे एक्चुली तीन-चार दिन पहले ऐसे मेरे हर महने आते हैं तो जैसे ही मैंने जैन में 10 से मी वेट कर रही थी आए नहीं रह »ius wieder फिर मैंने सोच श्राशू की होता है कभी कभी रे आता है जल यादा थे हो जाता है तो वैसे मोझे लगा मैं वेत रहे थी 15 को 15 हो गया तब तक अचानक से उस दिन बहुत जादा मुझग sek ला रहे supports तो मेरे साथ ना होता है कि कि हम मेरे Peer eds late होता है तो मुझो बहुत जाधा तकलीव होती आपकुली और जब से मुझे स्टार्ट मुझे आ दी मुझेसं नुग भवेक्षser ना लगना तो इसे टोपन लगना और दाट जाधा घप्राँ मुझे वहाइखां हैं तो बहर से हम लोग ने दोसा बना के खाया था सुपर नाश्ते में चाय ब्रेट बगएरा खाया थी चाय टोस्ट बगएरा इतना अच्छा से एक्जैकली आद नहीं है अब भी तो फिप्त मन्त हो गए उस बात को तो फेर क्या होगा कि तप्यत अच्छी ने लग रही तप्यत अच्छी लग रही यह बोलते चलो डॉक्टर को दिखा दो तो मैंने का नहीं इसमें डॉक्टर को दिखाने वाली कोई बात नहीं है और होता है यह साथ कोई पहली बार तो होनी रहे मुझसे हमेशे होता है तो म और अभी तक भी ऐसा मेरे साथ हुआ नहीं था तो मैं सोच रहे थी कि हाँ वैसे होगा नॉर्मल तो मैंने इतना ध्यान नहीं दिया फिर मैंने इतना ध्यान नहीं दिया और फिर 16 को शैद संडे था हां मकर संक्रांती के एक दो दिन की बात थी क्योंकि उस दिन वीर और उसके पापह अच्छत पट्व कि बहुण मेरे गयते तो उससे मुझे यादे तो उस दिन बहुत जाद ओरटत लगने लगी तो फिर ये बोलता है कि इसकी क्यों करते है इनको मेरे मन में था बट इनके मन में आया कीट लाते हैं तो मैं किट लाता हूं तुम टेस्टbu मैंकोल नही सुर कुछा था थी कि नहीं Samy वैं कोल था किव ट्रफा राने लगे थी में सुझाय रहा है था किटि वीतलाने के Office अब मेरे लब पीछ लगें कि लोग टेस्ट करो, टेस्ट करो मुझे अलग अबराट कि अगर पॉजिव आ गया तो क्या करूंगी मैं क्योंकि मैं बिल्कुल मैंटले प्रिपेर नहीं थी क्योंकि हमने वेर के बाद सोचा ही था कि हमें दूसरा बबी चही है करके तो मेरा दिमाग में बिल्कुल भी ऐसा नहीं था कि मुझे दूसरा बबी चही है तो इतने दिन सब यह माइछ सब बना के रखा था तो पस फिर मैंने टेस्ट किया और 2-3 सेकंड भी नहीं लगया और फो पॉजिटिव आ गया और मेरी हालत खराब मतलब शायद फर्स टाइम पे जब वीर होने आला था ना उस टाइम पी मेरे साथ ऐसे था क्योंकि वीर पी बहुत जल्दी रह गया था शादी के बाद और मैं मैं चाहती थी कि इतने चल्दी मैं प्रेगनेंट हो जाओं तो उस टाइम पे वीर ऐसे हो गया था वीर के साथ तब भी मैं मैंटली प्रिपेर नहीं थी बट हाँ कही ना कहीं रह गया था तो जो के खुश हो गई थी पर उतनी ज़्यादा खुशी जो होती ना फस्ट तो सेम इस टाइम पे ऐसे हो था तो मैंने बोला क्या करूं क्या करूं फिर यह भी बोलने लगे कि सोचने लगे कि क्या सोच रही हो तो मैंने का अब मैं सोच रही हो कि बस अब मैं टैबलेट वगेर तो नहीं लोगी अब लाना है मतलब लाना है तो फिर यह भी बोलने भी बैदात लाना है, मतलब, ठीक है वो भी तयार थे, उनको कोई दि monopoly दिक्कत नी ते और कहीं समय होता है कि दोनों आ भाय नहीं हो पाते हैं सहमत नहीं हो भाते हैं कहीं आसा होता है कि The husband b province नहीं गहीर नहीं रखना है, मतलब, नहीं रखना है थे और भी नौर्मल थे और खूश थे जासे वीर पर वो पर के ताईम और भी khफ हो रहे थे तो क्या खूश ऑरे ओव वीर ? भी तो गॉड क्या होता हूँ? और जैसे वीर को पता चला हूँ मतलब हम लोग से बाते कर देख जो थे नahn में इशारों शारों जासे होनों, वो बोलते हैं हिंट मिले एंवीर को कुछ तो पी उसने एसा हमारी बातों में सुन लिया कि वो समझ गया आजकल के बच्चे वैसे भी बहुत होश्यार है मुझे ऐसा लग रहा है ना कि छोटा बेबी आने की कुछ बात हो रही है तो मैंने का मैं भवान ही इतने सारे लोगोने टोका था मतलब टोकते तो क्योंकि अभी हम लोग मैं तो खुदी प्रिपेर नी थी फिर जैसे तसे मैंने 10-15 मिनट सोचा फिर इस साल मुझे इतने सारे लोगोने टोका था मतलब टोकते तो जब दो थाई साल का होगा था तीन साल का तब से मुझे वीर के टाइम से तब से मुझे सब बोलने लगे थे क तो यह उसे प्रैओं इतना आजेन आजेन आजी होको सावज भूट कि इतना चबंके सामाल रहे हो आप उसके ना साल लगे मुझे नहीं रहे होगा प्रिप्लम का की जानए तो फिर भी बहू ज़ाद प्रब्लम हुएती थ्री मंथ का था तब मैं उसे लेकर आगी थी पुने और इस रूम में नी रहते थे हम तब हम दूसरी जगह रहते थे तो फिर उत तब से ना उसको सब कुछ टेक केर करना बिना दादा दादी के बिना नानानी के मितलब बिना किसी बुजुर्ग के सारे चीजे करना बहुत आगर ह janगे हम जॉइन फैम एकलती बुज एचिज आ रहती की 1 कि मेर नहीं थी मैं थी मुझे पाटी मेरा मन थी मंठी कट नहीं थी तल्फ सुर्सत ही थी तो खिला मुझे हुथी ना कुछ लोग बोलते हे द्लभ कि उस ऑन में चु शुर्ण का पर था भी में भी मुझे कि अउन्पीर कि ताइम आइंटी नंहीं देखा था तो वो बोलती कि नहीं तुझा थे तो बेट नेहीं होगी है तुछ त सुन करना तो मने ब lounge ब जल्लित कि दूसरा बेटा सबस्क्राथ था घ्रक्टे रखेश के था मैं आप तो मुझे करना हीए करना था यह जल्लिक में रहे गा नाया है प्रेगनेंटे प्रेगनेंटे और जनवरी में वह बात सच भी हो गई तो यही था फिर क्या एक्सेप्ट गिया फिर दूसरे देहम लोग डॉक्टर के पास कहें तो डॉक्टर से भी मैंने पूछा कि अभी मेरे ज्यादा हो गई है वीर के टाइम अभी 10 years का gap रखना तो उन्होंने कहा देखिये यह तो डेपेंड करता है आपके ऊपर बाकी लोग क्या बोलते हैं या लोग क्या सोचते हैं उससे आपको कोई मतलब नहीं मैंने बोला उससे लोग क्या सोचेंगे वी 5th में तो एकोन सा बहुत बढ़ा हो गया है बढ़ा 10 years का gap थोड़ा से जाता हो जाता है तो मैंने अभी भी टाइमने तो एक दो साल और हो जाएगा तो फिर कहीं नहीं मुझे अभी लगने लगा था कि नहीं मुझे एक बेबी और चाहीं तो जैस से आपको थोड़ी से प्रब्लम हो सकती है क्योंकि थोड़ा जादा थकेंगी थोड़े जादे चेलि हो सकता आपको और पहले वहती हो गया था तो होता है तो रिख कहलती है आज़ कल तो वैसे भी लडगिया लीड लीड शादी ही करती है तो कभी-कभी तो उनका 1st बेशे मेरी एज में होता है 30 प्लस में है मेरी एज तो 30 प्लस में तो कपी-कपी लड़किया शादी गरती फर्स्त बीबी उनका होता है तो आपका टेंशन मतली जिए उन्हों ने भी बिलकुल इशिंत कर दिया and then बस उन्होंने सोनोग्राफी की डेट दे दी हम लोगों को कि ये आपकी फर्स सोनोग्राफी आप लोग करवा लीजिए तो और कनफर्म हो जाएगा actually मैं कनफर्म के लिए कनफर्मिशन के लिए गई थी फिर भी आपको और कनफर्मिशन चाहिए तो 14 डेज बाद उन्होंने डेट दी थी 28 जैन की तो 28 जैन को फॉर्स सोनोग्राफी कराने को बूला तो बस फिर 28 जैन तक हमने वेट किया बट बता हमने घर पे सबको दिया था मैंने सबसे पहले मैं मम्मी को बोला मम्मी को बताया और मेरे साथ ससर उन लोगों को भी बताया नाकपूर में फिर मैंने मम्मी से का कि मम्मी क्या है कैसे करूंगी मैं कर पाऊंगी क्या तो बलती कि हा मेटा मैंने वह दिख आपको साथ दीन पड़ेगा तो मम्मी ने भी कहा कि हा मैं मैं कर दूंगी जैसे मैं वह पहले से भोल रही थी मुझे तो टेंशन को लेड़ी मैं कर दूँगी सब जैसे वीर के टाइम पर किया था बट नहीं कहीं नहीं चाहती थी कि मम्मी फिर से परिशान हो क्योंकि उस ताइम पर भी क्या होता है हमेशा मम्मी पापा क्यों करें हाँ साससुर का भी तो कुछ फर्ज बनता है बट वह लोग हमेशा मुझा जाते हैं और इनसे उतना होता नहीं होता नहीं करके छोड़ देते हैं और सरी मम्मी पापा के ओपर आजाती है बात और वैसे भी मेरी 2 लाव सिस्टर नहीं तो झूच ज़िती तो इतना साला मेरे मम्मी की आज भी हो गई है भी मैं अब इस स्बसी बड़ी बहान हूँ तो उससाब से फिर मैंसा था ठाल तो नहीं करना है आगे की बाते में फिर आपको अगले वीडियो में शेयर करूँगी शायद बहुत जादा वड़ा हो जाएगा ने तो वीडियो तो चले देखते हैं टिनर में क्या बनाना है हाई गाईज मैं आदे हो किचन में और अब में बनाने वाली हूं बोई आलू की सबजी बाय पोटेटो एंड तमाटा की अलो टमाटा की सबजी बनाएंगे और उसी के साथ किसाथ जब तक अलो उबलेंगे तक मैं आठा भी रड़ी कर लोंगी अचिल्व आठा बना बना बन कर लेते हैं तक यह कर भी हो जाएगा बस दो सीटी और अलू रेडी पटाफट से मेरे डिनर बन जाएगा अभी बच गए है साड़े साथ लेखते हैं तो थोड़ा सा राइस भी बना लेंगी जो पटेटो की सबजी रहती है जाएस के साथ राइस भी अच्छ लगते हैं वहती हमी लगते हैं मुझे तो अलोगी सबसे बहुत बहुत जादा पसने हैं तो पापा को थोड़ी ताम पसन है इसलिए वह भी है नहीत है अमलब मतलब वह भी अपिस में इसलिए हम लोग इसलिए पनाएं आज अलके फिलके से बारिश पर होगए तो मुझे तो अच्छ लग रहे हैं तो आज इतनी घर्मी थी आपने बहुत जादा गर्मी थी आच यह दो लेता नहीं जा रहा था बिना पूलर के तो पूने में इतनी जादा गर्मी होती नहीं लेकिन इस पर ठर्ण भी बहुत जादा हुए न तो गर्मी पी इस बहुत जादा हो ने तो हमने दो साल से पूलर निकाला है इस साल ही निकाला है गर्मी क्या है लटाएवजा क्या है बक्या है जर्पिफिए लटाएव्टी और हमारे हैं एंक रामी में भात जहादा अधी है वहाँ पे तो बहुत जादा गर्मी है मुम्मी पापा को ता रहे थे बीर अभी गया है खेलने बीर आएगा तब तक खाना भी बन जाएगा और आप लोग बताएए आप लोगों का क्या चल रहा है क्या बनाया क्या खाया अब वीडियो देखते हैं कमेंट भी करें खरार किजे और आएब लेक्रशास के लिए है वीएमियद ना सब्सक्राइब को नब्होंपश सब्सक्राइब बंगे है और उसके बाद मैंने रोट्यां सेकी गरम गरम और मुझे नहीं बहुत भूक लग गयी थी उसी टाइम पर तो मैंने तो किसी का वेट नहीं किया मैंने पहले ही खा ली थी क्योंकि सबस इतनी यम्मी लग रही थी ना तो बस फिर हमने डिनर किया एंड फिर हम लोग उसके बाद टीवी देखते रहें और फिर सो गयते तो चलो गाइस यहीं पर मैं ब्लॉग एंड करती हूं अच्छा लगा होगा तो लाइक से शब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं बाबाई